Hello student, मेरा नाम है प्रशान्त रगवंची और आज हम लोग B-form 1st year 2nd semester के pathophysiology से stroke topic discuss करने जाएंगे तो अगर आप B-form से related नहीं भी है, GPAD, aspirants हैं या फिर आप generally इस lecture को देख रहे हैं तो मैं बता दूँ यह lecture आपको क्यों देखना चाहिए इस पूरे lecture में हम scientifically समझेंगे क्यों yoga, pranayam या यह सारी चीजें जो हमारे blood में oxygen level को enhance करती हैं जरूरी है Because जब blood में oxygen level कम होता है, तो brain में ऐसा क्या होता है कि brain damage होने लगता है Actually brain में glutamate नाम का एक neurotransmitter होता है जो abundantly पाया जाता है brain के अंदर उसका level बढ़ जाता है और वो brain को damage करता है, बट कैसे damage करता है हम पूरे pathogenesis के अंदर इसको cover करेंगे ठीक है, तो चलिए continue करते हैं, stroke को दो category में, ischemic stroke और hemorrhage stroke में divide किया गया है यह brain related disorder है, इसमें क्या होता है, stroke में एक medical condition है जिसमें poor blood supply होती है यह brain के specific part को या tissue को कह लिजिए, जिसके वज़े से cell death होने लगता है, यह दो तरह के होते हैं, जैसा कि हमने अभी देखा blood flow में जब कमी आती है, lack of blood flow और दूसरा hemorrhage stroke जिसमें क्या होता है, कि bleeding होने लगती है यह brain में, अब आप कह रहे होंगे कि सोच रहे होंगे कि hemorrhage stroke में कैसे blood की supply कम होती है, तो देखें जो हमारी bloods हैं, यह blood vessels के through अगर कहीं पहुंसती है तो वो useful है, बर जब hemorrhage होता है, bleeding होती है ब्रेन के internal part में, तो होता क्या है, कि वो blood जो होता है, leak करके extra vascular space में चला जाता है, और cells को properly मिल नहीं पाता है, और blood नहीं मिलता है, तो oxygen नहीं मिलता है, इसके causes अभी हम आगे discuss करेंगे, जो mostly hemorrhage stroke के causes होते हैं, वो आपका congestive hypertension, cocaine abuse और anti-coagulant होता है, बहुत ज़्यादा cocaine ले लेने पर, यह इस तरह के addiction को बहुत ज़्यादा ले लेने पर भी stroke के chances बढ़ जाते हैं, तो stroke का जो definition है, stroke occur when the blood supply to part of your brain is interrupted or reduced, ठीक है, तो brain में जब oxygen और nutrient की deficiency होगी, तो stroke होगा, simple way में, अब symptoms की बात करते हैं, symptoms की अगर बात की जाए, तो क्या symptoms दिखते हैं patient के अंदर, इनको identify किया जा सकता है, routine, movement और activities के थूँ, जैसे speaking, अगर speaking की बात की जाए, तो patient जो होगा, वो confusion feel करता है, और slurring of speech होता है, slurring of speech यानि बोलने में उसको दिक्कत होती है, इसके अलावा, difficulty होती है, understanding में भी उसक ठीक है, इसके अलावा, paralytic occurrence, इसमें खास बात क्या है, कि paralysis के chances ज़्यादा रहते हैं, और facial muscle, arm और leg में, ये तीन जगों पे, paralysis के chances ज़्यादा रहते हैं, इसके starting होती है, numbness feel करना, weak feel करना, और धीरे-धीरे, facial muscle में paralysis start होता है, normally important point क्या है, कि stroke के वज़ा से होने वाले paralysis में, one one side of, इसको पहचाना कैसे जाएगा, one side of your mouth may droop, जुख जाता है when you try to smile, तो smile करने पर चहरे का एक side होता है, वो नीचे की और जुख जाता है, ठीक है, कई बार ये बहुत इतना कम होता है, paralysis की, पेशेंट नॉर्मल बिहेव करता है, बट उसके चहरे से लग जाता है, कि paralysis का ह एक या blood vision, धुंदला दिखना या पूरा दिखना ही बंद हो जाएगा, ये एक eye में भी हो सकता है, दोनो eyes में भी हो सकता है, headache, बहुत ज्यादा headache होता है, ये main sign and symptoms में आता है, stroke के, और इसके साथ जो mainly stroke जो होता है, उसके sign and symptoms depend करते हैं, किस पार्ट में bleeding हो रही है, या किस bleeding होने के वज़े से या ischemia यानि blockage के वज़े से brain के particular tissue को oxygen नहीं मिल पा रहा है, और इसके अलावा headache में उपर mention किया हुआ है vomiting, dizziness और ये सारी problem patient को feel होती है, ठीक है, तो हम part wise देखते हैं, if the brain stem, जो brain stem वाला part होता है, अब तीन पार्ट में normally stroke होता है, brain stem में, दूसरा cerebral cortex मे और तीसरा cerebellum में, तो आइए इनको देख लेते हैं, इसमें cerebrum, cerebellum और brain stem है, तो जो cerebrum है, इसी दोनों हिस्सों को brain का cerebral cortex कहा जाता है, तो आइए देखते हैं सबसे पहले brain stem, जिसमें तीन पार्ट आते हैं, mid brain, pons और medulla oblongata, ये तीन पार्ट में जब brain के अंदर, इन ती समझते हैं, smell में, taste में, hearing में, vision में problem आएगा, फिर eye lead, जो हमारी पलके हैं, उसमें weakness होने लगेगी और drooping होने लगेगा, eye lead जो है, पलकों के उपर का muscular area है, eye lead उसको कहते हैं, eyelash पलके होती है, तो eye lead जो है, जुकने लगेगी, ठीक है, बहुत ज़्यादा aging वाले patient में ये ज हमारे गले के उपर related सारी चीजों में, sensation में, प्लस चहरे में problem आएगी, facial muscle weak होने लगेगी, इसके लावा, person को अपना जो, उसका posture है, उसको maintain करने में दिक्कत होती है, वो straight खड़ा नहीं हो पाएगा, वो अपने कंधों को बराबर नहीं रख पाएगा, एक side का कंधा उपर जो brain का सबसे बड़ा हिस्सा होता है, cerebral, उसका cerebral cortex वाला हिस्सा है, उसमें जब problem आती है, तो aphasia, aphasia यानि difficulty with verbal expression, auditory, comprehension, reading and writing, यानि overall speech से related चीजों को समझने, लिखने, बोलने, इन सब में problem आने लगती है, जिसको aphasia कहते है, ठीक है, फिर altered voluntary movement, जो अपनी इच्छा से patient movement करना जाता है, अगर उसको कहा जाए, कि आप यहां से यहां चलिये, तो उसको उसमें दिक्कत आएगी, यह कब होगा, यह doctor diagnosis के लिए यह सारे symptoms यूज करते है, तो cerebral cortex में जब bleeding हो रही होगी, या फिर किसी भी वज़ा से, एन्यूरिजम के वज़ा से, या फिर blockage के वज़ा से, ब्लड की supply हैंपर हो जाएगी, ठीक है, फिर visual field defect होगा, visual field defect क्या होता है, हमारे eyes के अंदर एक blind spot होता है, यह अपने position से जब dislocate हो जाता है, तो चीजों की image, जो भी चीजे हमारे eyes में, हमारे आख के सामने हैं, उनकी image जो है हमारे retina पे properly नहीं बनती है, कई बार तो चीजे हमको उल्टी दिखाई देती हैं, अगर बहुत अलग-अलग तरह का visual field defect होता है, आई के किसी disease के segment में हम लोग इसको discuss करेंगे, BMS और MBBS के level के lectures में, बट यहां ऐसे समझ लीजिए, कि जो blind spot आई में होता है, वो disturbed होने के वैसे image properly हमको हमारे retina पे properly impact नहीं कर पाती है, ठीक ह memory में problem आता है, यह कब होता है, जब temporal lobe damage होता है, ठीक है, frontal, parietal, temporal lobe, आपको पता होगा तो हमारी कनपटी के पास, हमारे कान के उपर का जो portion है, वहाँ brain का जो हिस्सा है, sorry, जब वो damage होता है, तो temporal lobe damage होने के वैसे memory में problem आती है फिर disorganized thinking confusion, hypersexuality gesture, frontal lobe, hypersexual gesture का मतलब है कि patient जो होता है, वो hypersexuality, मतलब sexuality को लेकर के बहुत ज़्यादा aggressive behavior शो करता है, यह frontal lobe में damage होने के वज़े से होता है, ठीक है, इसके यह जो symptoms है, इसके chances कम रहते हैं, hypersexuality gesture के, because paralysis में patient वैसे ही इतना depression में चला जाता है कि sexuality से related सारी चीजें work नहीं करती है, ठीक है, coordination during movement खतम हो जाएगा, जैसे अगर एक patient है उसके तरफ हम हलका सा एक ball फेकें, तो वो idea नहीं लगा पाएगा कि ball कि इस speed से किस height पे उसके पास आ रही है, वो अपने हाथ को इधर धर ले जाएगा, फिर vertigo होता है, सारी चीजें घूमने लगती है और dis equilibrium, body में dis equilibrium आता है, ठीक अब सबसे interesting है इसका pathogenesis, तो उसको discuss करते हैं, pathophysiology का एक point यहीं पे mention है, तो जो ischemic stroke होता है, जो mostly occur होता है, ज्यादा तर chances में ischemic stroke होता है, 80% chances में, अगर हम एपीदिमोलोजी की बात करें, प्रिविलेंस की बात करें, तो इसमें क्या होता है, कि ब्रेन के tissue में, अगर 60 to 90 के लिए ischemia होता है, अगर ब्रेन के tissue में, oxygen supply रुकती है, ब्रेन में, CVR लेवल पे, 60 to 90 सेकंड के लिए, तो क्या होता है, कि ब्रेन के tissue injured होने लगते हैं, लेकिन यह injury reversible होती है, अगर तीन घंटे है, इससे ज्यादा ब्रेन के tissue में oxygen की supply disturb हो जाए, तो ऐसे में irreversible injury होती है, ब्रेन में, जो कि death cause करती है, sure है death cause करेगी, तो ischemia में क्या होता है, blockage होता है, blockage के कई reason हो सकते हैं, इसमें से most prominent reason है, atherosclerosis, जो क्या करता है, प्लाक के deposition के वज़े से, ब्लड के clot या प्लाक के deposition के वज़े से, जो blood vessels brain को supply दे रही थी, ब्लड की, उसमें blockage के वज़े से कम blood जाता है, किसी particular tissue में, अब यहाँ एक चीज में बता दू, पूरे heart जब blood flow करता है, left side से, तो aorta के जरीए, जो blood निकलता है, उसका 20% जो है हमारे brain में जाता है, यानि brain को बहुत ज़्यादा blood चाहिए, अब ये supply जब hamper होगी, तो stroke के chances बढ़ जाते हैं, ठीक है, second cause दिय decreases, तो इन सब के होजा से, brain का energy level गिर जाएगा, ATP का formation नहीं हो पाएगा, oxygen नहीं रहेगा, glucose की कमी हो गई, दोनों case में, क्या होगा, ATP का formation नहीं हो पाएगा, अब जब ATP का formation नहीं होगा, oxygen नहीं है, तो aerobic respiration नहीं हो सकता, glucose का, तो आपने पढ़ा होगा, ऐसे cases में, हमारे skeletal muscle में anaerobic respiration होने लगता है, वही चीज ब्रेन में भी होने लगती है, skeletal muscle में anaerobic respiration से जो product बनता है, कहीं भी anaerobic respiration होगा, जो product बनेगा, that will be lactic acid, यह lactic acid, skeletal muscle को उतना damage नहीं करता, बट ब्रेन के tissue को यह बहुत ज्यादा damage कर देता है, इसलिए योगासन, प्राणायाम, या ग तो जब ऐसा condition में lactic acid ज्यादा accumulate हो जाएगा, तो brain के tissue को damage करेगा, अब सवाल आता है, damage कैसे करेगा, क्योंकि lactic acid, चुकि acid है, तो brain के अंदर का acid-based environment, जो pH level है, brain के अंदर cerebrospinal fluid का, और अब उसका अपना ही एक environment होता है, brain का, जो की बाहर blood से अलग होता है, triple B के जरिए, that is blood brain barrier, जो fat की एक layer है, इसके बारे में कभी discuss करेंगे, बट एक चीज़ याद रखे कि brain अपने आपको, अपने environment को protect करके रखता है, तो वो environment damage हो जाएगा, ठीक है, तीसरा point है, oxygen और glucose level जब decrease करेगा, तो phosphate compound, जो की energy phosphate compound है, जैसे adenosine triphosphate, यह सब नहीं बनेंगे, तो energy का level कम हो इसे tissue damage होंगे, जो but natural है, तीसरा point, इसको आप skip कर सकते हो, first two point में, यह already introduced है, चौथा point सबसे important है, जो starting में मैंने बताया था, देखिए हमारे brain में, एक excitatory neurotransmitter होता है, जिसका नाम है, जो मेरा favorite भी है, research point office है, glutamate, यह glutamic acid का anion होता है, negative charge, ठीक है, तो glutamic acid एक natural amino acid है, जिसको हम diet में लेते हैं, उसका anion है, उसके anion का एक form है glutamate, यह हमारे brain में abundantly पाये जाता है, बहुत ज़्यादा पाये जाता है, और excitatory neurotransmitter है, जो एक neurons, दूसरे neuron को excite करने में role play करता है, because brain इसी तरह से work करता है, neurons इसी तरह से work करते हैं, अब यह याद रखिएगा, यह anion है, त ATP की कमी हो जाती है, इस ATP के बहुत ज़्यादा कम हो जाने से, ठीक है, क्या होता है, neurons जो होता है, less negative हो जाते हैं, और more positive हो जाते है, यानि neurons का charge जो होता है, वो बहुत ही less negative हो जाता है, internally और positive charge, cations का level बढ़ जाता है, अब यह बढ़ा हुआ कैटायन, जो कि glutamate abundantly पाये जात होता है, तो इसको attract करता है, और वो glutamate आ करके, उसके अपने receptor होते हैं, जिसका नाम है NMDA, यह सब जो अगर आप student है, be found, first year के, तो आप फार्मा कोलजी में, second year में पढ़ेंगे, तो परिशान मत हो यह, अभी इसको समझ लीजिए, कि यह glutamate का अपना एक receptor होता है, NMDA, ज इसके जरीए काफी interesting चीजें होती हैं हमारे brain में, alcohol और बहुत सारे जगहों पे आप इसको पढ़ेंगे, काफी interesting है, तो चलिए उसके regarding, already मैं lecture बना चुका हो, YouTube पे, अगर आप search करेंगे, तो मिल जाएगा, ठीक है, तो फिलहाल इसकी बात करते हैं, तो जब glutamate, जो की abundantly प ज़्यादा अंदर आया, और extra cellularly और cell के अंदर हर जगही कठा हो गया, और अपने receptor NMDA से जुड़ा, जब ये NMDA से जुड़ता है, तो calcium channel open होता है, और बहुत सारा calcium अंदर आता है, ये calcium, mitochondria के लिए poison है, ये ज़्यादा calcium, ये mitochondria को damage कर देता है, किसके mitochondria को, neurons के, अब आप specific point भी बता दूं, कि neuron की cell में, regeneration का power negligibly होता है, मतलब, अगर neurons की cell damage हो गई, तो वो अपने आपको regenerate नहीं कर सकती, उनमें cell division ना के बराबर होता है, ठीक है, तो ऐसे में, क्या होता है, उस tissue में, जहाँ पे ये damage सुरू होगा, वहाँ stroke के chances बढ़ जाएंगे, ठीक है, अब य क्या दिया है, sorry, ischemia also induce production of oxygen free radical, जब ischemia होता है, तो oxygen free radical, actually मुझे थोड़ी सी cuffing की problem है, मैं covid positive था तो अभी recover कर गया, but little bit dry cuff है, ऐसे में recording कर रहा हूं, तो थोड़ा सा hindrance आ रहा है, sorry for that, तो चलिए, ischemia जो है, क्या करता है, ये oxygen free radical का level बढ़ा देता है, ये reactive oxygen species बनती है, reactive oxygen species क्या होती है, वो free radical, जो जा करके other molecules से जुड़े, ये कब बनता है, जब ये oxygen की कमी होती है, तो जैसे lactic acid बनता है, वैसे और भी harmful compound हमारे brain में बनते है, ये एक दिन में नहीं बनते है, it will take time, one year, two year, five year, depend करता है person to person pathogenesis पे, और जब ये बनते हैं, तो ये brain के other neurons को, neurons के other other parts को, जैसे neuroglia cell, schwann cell, बहुत सारे part होते हैं, myofibrils, उन सब को damage करना है, start कर देते हैं, ठीक है, तो चलिए इसके बाद, causes की बात करते हैं, ischemic stroke, can be result of the blockage of artery or hemorrhagic stroke, या तो blockage हो जाए, ischemia हो जाए, या फिर hemorrhage हो जाए, जो starting में हम discuss की है, Some people may experience transient ischemic attack, which does not cause the permanent damage, कई बार हमारे life में कुछ events आते हैं, जैसे hypertension के वज़े से, stress के वज़े से, accident के वज़े से, internal bleeding होती है, थोड़े समय के लिए stroke होता है, फिर ये recover हो जाता है, इसमें permanent damage नहीं होता है, फिर इसमें ischemic stroke है, ये 80% stroke का causes है, तो इसको discuss करते हैं, ये दो तरह का होता है, thrombus formation, thrombus formation में क्या होगा, brain में जाने वाली blood supply जो है अंदर, वहाँ पे कहीं clot बन जाए, ठीक है, ये, इस clot को thrombus कहते हैं, और इसके वज़े से, आगे के tissue में, blood की supply न हो पाए, इस clot को बनाने में fatty material का role बहुत ज़ादा है, तो जो हमारे body में अगर fat का level बहुत ज़ादा रहेगा, वो भी कौन सा fat, low density lipoprotein और उससे related जो bad fat हैं, तो वो क्या करेंगे, blockage के chances बढ़ा देंगे, no doubt ये ज़्यादा fat, coronary artery में blockage को ज़्यादा enhance करता है, बट यहाँ भी blockage के chances को बढ़ाता है, दूसरा है presence of emboli, emboli क्या होता है, emboli stroke, इसमें कहीं और clot बनेगा, या फिर plug बनेगा, या कुछ और deposit होगा, उसके उपर blood के tissue इकठ्था होंगे, और कहीं कुछ और clot जैसा बनेग और ब्रेन की किसी pipe में, artery vein में block कर देगा, ठीक है, तो यह हो गया आपका emboli stroke, इसको आप read out कर लीजेगा, आप screenshot ले लीजेगा पूरे वीडियो का, और आप read out कर लेंगे, short notes आपका बन जाएगा, फिर hemorrhage, ठीक है, दूसरा है आपका hemorrhage stroke, hemorrhage stroke में क्या होता है, bleeding होती है, brain में starting में में बताया, अब इसको, इसके causes क्या है, जो main main causes है high blood pressure, obvious सी बात है hypertension, दूसरा overdose of anticoagulant, anticoagulant कभी भी जादा नहीं लेना चाहिए, वैसे तो normal person लेता ही नहीं है, बट अगर जिसको दिया भी जा रहा है, operation हुआ है, कोई भी problem है, तो ऐसे में अगर ज्यादा द लाइफ स्टाइल के वज़ा से, किसी भी वज़ा से, blood vessels जो brain में गई है, अगर उसका wall, उसकी layer बहुत weak हो जाती है, तो उसमें bulging होने लगती है, वो फट सकती है, इसको aneurism कहते हैं, इस condition में भी hemorrhage stroke के chances बहुत जादा रहते हैं, ठीक है, अब बात करते हैं, hemorrhage stroke को divide कि दो पार्ट में, intra cerebral hemorrhage, इसमें क्या होता है, देखिए, brain के ऊपर एक तीन layer है, जिनको meningi कहते हैं, collectively, उनको उनमें जब अगर bleeding होगी, ठीक है, उसमें से तीन layer कौन कौन से हैं, durameter, pyameter, और arachnoid, ठीक है, durameter, pyameter, और arachnoid, तो सब arachnoid जो layer है, मतलब arachnoid वाली जो layer है बीच में, वहाँ से pipes गई रहती है, पतली-पतली artery veins गई रहती है, और उनके जरीए blood की supply brain में होती है, अगर वहाँ bleeding हो रही है, यानि layers में bleeding हो रही है, तो इसको sub arachnoid hemorrhage कहेंगे, और अगर brain के अंदर के tissue में, जैसे cerebrum में, cerebellum में, pons, alveoli में, midbrain में, कहीं bleeding हो रही ह तो इसको inter-cerebral hemorrhage कहेंगे, तो जो inter-cerebral hemorrhage होता है, इसमें क्या होता है, कि अंदर की cell damage होगी, ये कब होगा, high pressure में होगा, high blood pressure, trauma में होगा, vascular mal formation में होगा, blood जब thinning हो जाएगा, blood बहुत पतला हो जाएगा, यानि blood में platelet का amount कम हो जाएगा, तो हो सकता है, और intra-cerebral hemorrhage के chances in conditions में ज़्यादा होते हैं, ये ज़्यादा खतरनाक होता है, sub-arachnoid hemorrhage जो होता है, जैसा कि मैंने बताया, brain के उपर की जो 3 layer हैं, जिनको collectively meningi कहते हैं, ये brain को protect करती हैं, इनमें से arachnoid वाली layer में bleeding होती है, sub-arachnoid hemorrhage जिसको कहते हैं, तो इसके chances कब ज़्यादा होत और aneurysm के वज़ा से mainly ये होता है, ठीक, aneurysm से ज़्यादा chances, sub-arachnoid hemorrhage के होते हैं, जो relatively उतना harmful नहीं होता है, जितना inter-cerebral hemorrhage, ठीक है, तो अगर अच्छा लगा तो share करिएगा, और like, comment करिएगा, और subscribe कर दीजेगा, बहुत जल्दी GPAD से related मैं lecture upload करूँगा, जो आप के लिए काफी useful हो, चलिए, thanks for watching.